भारती एक क्रिकेट टीम के पुर्व कप्तान विराट कोहली इन दिनों मैदान से दूर हैं इंग्लेंड के खिलाफ दो टेस्ट मैचों से उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया है इसके बाद कई तरह के अटकले विराट कोहली को लेकर लग रही है विराट कोहली के साथ साथ उनकी पतनी अनुशका शर्मा भी अभी मैदान या फिर किसी भी सारवजनी कारेकरम में नहीं दिख रही है तो सूसल मीडिया के साथ साथ उनके फैंस के बीच में काफी चर्चाएं चल रही हैं कि आखिर विराट और अनुशका कहां है इसको लेकर विसिची याई ने पिछले दिनों एक खंडन भी किया था कि उनके बारे में गलत चीजे ना फैलाएं और ना ही कोई अनुमान लगाएं लेकिन अब उनके मित्र रहे एवी डिविलियर्स ने एक बड़ा खुलासा कर दिया है और उमिद है वह फिर से एक बेदी के पिता बनने वाले हैं इसके बाद अब चर्चात तीज हो गयी है कि या भी डे recipient के बाद कि विराट कोली दूशरी बार पिता बनने वाले हैं और शायद यही वजह है कि वह अपने घर और परिवार के साथ समय व्यतीत कर रहे हैं विराट कोली और अनुश्का शर्मा की एक बीटी पहले से भी है तो दोनों उससे बहुत प्यार करते हैं और अपना बहुमुले समय उनको देते हैं विराट कोली की पतनी अनुश्का शर्मा पितले दिनों कुछ बीमारी से भी ग्रसेते तो ऐसे में जब वह दूसरी बार मा बनने वाली हैं तो विराट अपना पूरा वक्त के उन्हें दे रहे हैं और उनका पूरा खयाल रख रहे ह हैं जैसे यह ख़बर सामने आई हैं उनके फैंस उनके द्वाया कर रहे हैं और जल्द ही हालांकि अभी आस तारिक नहीं होगी कि उनके घर कप किलकारी गुजिने वाली है लेकर जैस तारीके से उन्होंने मैद से ब्रेक लिया है उससे साफ पनुमान लगाया जा रहा है कि जल्द ही विराट और अनुश्का के घर दुसरी बाद किलकारी कुईने वाली है पहले से दोनों को एक बीबी है और उसका पूरा खयाल रहते हैं एवीडी विलियर्स उनके नजदी की दोस्तों में से एक है जब रॉयल्स चैलेंजस बैंगलोर की टीम थी उस टीम में एव जो उनके फैंस के मन में थे कि आखिर दोनों कहां हैं अब सच सामने आ गया है कि आखिर विराट ने क्यों बेक लिया है और इन दिनों वह अपना वक्त कहां व्यतीत कर रहे हैं और उमीद की जा रही है कि जैसे ही अनुश्का मा बनेंगी उसके कुछ दिनों बाद विराट एक वार फिर से मैदान में वापशी करेंगे